Hello everyone, welcome back to my youtube channel लर्विद में So guys, आज की वीडियो में हम बोईस में बोईस का टॉपिक है करने वाले हैं इसने पहली वीडियो में हमने जो बोईस का टॉपिक है auxiliary work, भो हमने complete किया गा यहां पे हमारे sentences बोईस का है sentence यह आपको पता जाड़ रहा होगा words having two objects words, यहां पे words का meaning sentences से है sentences मतलब जो हमारे sentences होता उसमें verb, verb के साथ साथ मतलब verb plus two objects तो हमने पोईस पडूल में let's up हो देगा इसमें he goes to school बैस स्कूल जाता है तो he subject हो गया यह verb हो गई और two school हो गया हमारा उचा school जाता है, तहाँ जाता है school तो यह कि उचे क्वबट अभी जो हमारे sentences कहेंगे verb serving हो गया, तुमापे हमारे दो जाट और इन sentences के active words से पास से words change कहने के दो पाइब होते हैं type 1 में हमको बतलता हूं type 1 यह इसके दो टाइब हो गया यह बसमा आपके basic जो knowledge के लिए बतानों बट कोई जबूरी है कि type 1 और type 2 यह इसके दो टाइब है टाइब है, मैं अच्छे से लिखते हैं type 1st टाइब हमें using object 1st वो बंच से 1st object पो बेंद कर रहा हूं using object 1st before object 2nd मतलब जो दूसरा object उसे और तूसे और type 2nd using object 2nd before object 1st एक बार हम 2nd object को पादे उसके रहें और एक बार 1st इसके लिए एक example देख लेते हैं आ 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 कि आ आ आ आ आ आ आ आ क्राम को क्या दि मैडिसिन तो एक मैडिसिन हो गया ना तब यह हमारा अब्जेक्ट फर्स्ट यह आगा अब्जेक्ट सेकंड एक बात और यहां पी जो हमारी पैस्टिव हो इसमें हेल्टिक वर ग्यून होगी को हमेशा बास करेंगे ठीक है कुछ भी सम्पैस आजए कुछ भी हेल्टिक वर हम बास को रखेंगे और वही जो सब्जेक्ट है उसे अब्जेक्ट मना देए और अब्जेक्ट फर्स सेकंड या पी यह जो पाइप है इनमें से एक बार एक पहली उस करेंगे एक बार एक तो मैं दोनों तरीके से इक जही है नमग वर तक अच्छ शे समझाएं सबसे पहले एक फर्स जएक कर रहा है पाइक वर राम तो राम एक बार हम फर्स जगट रूप्भेक्ट को यूज करें और एक बार वर ऑट सेकंड को तो इसका रूर क्या हो जाएगा हमारे सशर object plus RAM helping word या पे RAM हमार object तो RAM helping word बदे यूज़ करनी है first, so RAM was gave हमारी क्या है, word main word जो है, पूप RAM was given इसके साथ हमार object first and then object, second ठीक है, second object क्या है medicine, so RAM was given आप वोईस हैं तो वोईस में हमें I करना होता है इवन मैडिसिन वाई और जो हमारा सभजेक्ट था अब इसे आमने अटेक्ट बना जिया है सुतना रूप य। थिक यह राम फस्त गीवन मेडिसिन भाई गाई राम डूप दोक् proyecto Second rule क्या होगा? Object first plus happy verb Happy verb हमारी यह बास and then plus main verb plus object second plus by and then subject यह था हमारा rule first चीका हैं? जब हम object first को पहले यूज़ दर रहे हैं और object second से अगर हम यूज़ दरेंगे subject second plus happy verb हमारी यह बास plus verb then object first plus by and then subject यह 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 दर डोक्लर गेव राम मेडिसिन यह हमारा एक्जम्पल का सो राम, राम की जगा हमारा जाएगा मेडिसिन चीका हमेडिसिन बास गीवन राम बस हमें जो object second था और object first का उसे एक्स्चेंज गरना है और इसके हिसाब से हमारे जो पैसे वो इसा वो संटेंस बना ठीक है एक एक्जम्पल रोड देख लेते हैं देखें Mohan sent me a present present का मतलब होता है वक्मार बट यहाँ पे present का मतलब है कोई gift हम इसे gift क्लिक सकते हैं So Mohan sent me a gift Mohan हमारा subject हो गया sent हमारे verb हो गई Me, before my में change करेंगे So यह object first and present हमारा object sent ठीक है So passive voice बनाएंगे Me change करेंगे I object first से use करें I, helping work was sent यह same रहेगा I was sent a present Project second का use करेंगे Present by subject क्या हमारा Mohan चीक है So यह rule first के किसाब से हमने क्या है Rule second क्या coding करेंगे So I got a present was sent a present और I Me by Mohan ठीक है यहां पे आई था हम present को first time यूज करेंगे present में तो object second हमारे यह किसे first time यूज करेंगे तो आई हमारा change नहीं होगा वो Me ठीक है So यह दो example हमने देख लिए हैं I hope आप को चैसे समझाये होगा और वीडियो अच्छे लगी